जय गुरुदेव। महर्षि वेद विज्ञान विश्वविद्यापीठ ज्योतिष विभाग द्वारा दैनिक वैदिक panchang प्रस्तुत करते हैं। आज दिनांक 3 जनवरी सन 2023 है। महर्षि संवत्सर 105 चल रहा है। विक्रम संवत दो के अंतर्गत दक्षिण अयन, हेमंत ऋतु, पौष मास, शुक्ल पक्ष की आज द्वादशी तिथि दस बजकर अड़तालीस मिनट रात्रि पर्यंत रहेगी। तत्पश्चात त्रयोदशी तिथि प्रारंभ होगी। दिन मंगलवार है। कृतिका नक्षत्र पाँच बजकर अड़तालीस मिनट सायं पर्यंत रहेगा। तत्पश्चात रोहिणी नक्षत्र प्रारंभ होगा। योग साध्य है आठ बजकर सत्तावन मिनट दिन पर्यंत रहेगा। तत्पश्चात शुभ नाम का योग प्रारंभ हो जाएगा। कर्ण भव है दस बजकर इकतीस मिनट दिन पर्यंत रहेगा। तत्पश्चात बालव करण होगा। सूर्योदय का समय है छः बजकर छियालीस मिनट प्रातः, सूर्यास्त पाँच बजकर चौदह मिनट सायं रहेगा। राहु काल दिन में तीन बजे से प्रारंभ होगा, चार बजकर तीस मिनट दोपहर तक राहु काल रहेगा। आज कूर्म द्वादशी है। इसी क्रम में द्वादश राशियों का फल सर्वप्रथम मेष राशि। मेष राशि से चंद्रमा की गोचर स्थिति अनुकूल हो गई है, वृष में चले गए हैं, बहुत अच्छा रहेगा। आज का दिन आपको परिवारजनों का सहयोग मिलेगा, आर्थिक लाभ होगा, मन में प्रसन्नता होगी, कार्य क्षेत्र की वृद्धि होगी। वृषभ राशि। वृषभ राशि का स्वामी शुक्र भी अपने से भाग्य स्थान में गया है, चंद्रमा बैठा है। वृषभ राशि वाले व्यक्तियों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहने वाला है। भूमि, भवन इत्यादि का खरीद करेंगे, रत्न, आभूषण, वस्त्र आदि के कुछ खरीद करने का शुभ दिन आपका व्यतीत होगा आज का दिन। घूमने फिरने के लिए भी समय अच्छा रहेगा, स्वास्थ्य अच्छा होगा, मन में प्रसन्नता होगी, आर्थिक लाभ की दृष्टि से भी अच्छा होगा, नए नए आपके मित्र बनेंगे, आपके अंदर एक मन में प्रसन्नता का भाव बना रहेगा और आपको लक्ष्मी स्तोत्र, लक्ष्मी मंत्र का जाप अच्छा रहेगा। मिथुन राशि। मिथुन राशि का स्वामी बुध है, इस समय सूर्य के साथ धनु राशि में विराजमान है। मिथुन राशि वाले व्यक्तियों के लिए भी आज का दिन अच्छा रहेगा क्योंकि बुध की दृष्टि अपने भाव को देख रहा है। बुध आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, मन में प्रसन्नता होगी, जीवन साथी का सहयोग आपका बना रहेगा, आपको संतान की ओर से भी प्रसन्नता, सुख समाचार, शुभ समाचार आपको प्राप्त होते रहेंगे। मिथुन राशि वाले व्यक्तियों के लिए विष्णु सहस्रनाम का पाठ सबसे अच्छा रहने वाला है और बुध मंत्र का जाप करें। कर्क राशि कर्क राशि का स्वामी चंद्रमा अपने से एकादश भाव में बैठा हुआ है। आर्थिक दृष्टि से समय अच्छा है, रुके हुए धन की प्राप्ति होगी अथवा किसी से आपको उधार लेना भी चाहते तो धन प्राप्ति होने के योग हैं। जीवन साथी का स्वास्थ्य अवश्य प्रभावित होगा और साझेदारी के व्यापार से आपको बचना चाहिए। स्वतंत्र व्यवसाय से लाभ, साझेदारी के व्यापार से आज अच्छा दिन नहीं है। सिंह राशि सिंह राशि का स्वामी सूर्य इस समय धनु राशि में विराजमान है। पंचम भाव में है, जो कि अपने शिक्षा का क्षेत्र है, प्रशासनिक क्षेत्र है। आपको शिक्षा के क्षेत्र में लाभ होगा। प्रशासन में जो कार्यरत हैं उनके लिए मान सम्मान की वृद्धि होगी। चंद संतान को लेकर के चिंताएं अवश्य रहेंगी, लेकिन आर्थिक लाभ होता रहेगा। और आपको आदित्य हृदय स्तोत्र आदि का पाठ सबसे उत्तम रहने वाला है। कन्या राशि कन्या राशि वाले व्यक्तियों के लिए आज का दिन मिला जुला रहेगा। स्वास्थ्य में थोड़ा उतार चढ़ाव की स्थितियां होंगी। पारिवारिक कहीं न कहीं विवाद, वैचारिक मतभेद, लड़ाई झगड़ा की स्थिति होगी। आपको उससे बचना चाहिए। दूरस्थ यात्रा से आप बचें और अपने कार्य को एकाग्रता से करें तो उत्तम रहेगा। भगवान गणेश जी से दूर्वा से अर्चन करने से आपको लाभ होगा। तुला राशि तुला राशि में का स्वामी शुक्र जो है मकर राशि में शनि के साथ में बैठा है और तुला राशि में केतु महाराज बैठे हुए हैं। तुला राशि वाले व्यक्तियों के लिए अत्यधिक तेज वाहन चलाने से बचना चाहिए। चोट चपेट आदि की संभावनाएं हैं। भौतिक सुख सुविधा आपको प्राप्त होती रहेगी और मन में प्रसन्नता भी रहेगी। कुछ नवीन वाहन खरीदने का योग भी बन रहा है। इस समय आप अपने कार्य पर विशेष ध्यान रखें। स्वास्थ्य में आपको सर्दी, जुकाम इत्यादि से बचना चाहिए। थोड़ा मौसम के कारण स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है। वृश्चिक राशि वृश्चिक राशि वाले व्यक्तियों के लिए दिन अच्छा है। स्वास्थ्य अच्छा होगा, मन में प्रसन्नता होगी, कार्य क्षेत्र में वृद्धि होगी। परिवारजनों का सहयोग भी आपको प्राप्त होगा। छोटे भाई बहनों के सहयोग से आप अपने कार्य में विकास करेंगे। और मंगल स्तोत्र का पाठ आपके लिए सबसे उत्तम, हनुमान चालीसा का पाठ भी श्रेष्ठ रहेगा। धनु राशि धनु राशि का स्वामी जो है बृहस्पति मीन राशि में विराजमान है। चंद्रमा गोचर में अपने छठे गए हुए हैं। ऐसी स्थिति में धनु राशि वाले व्यक्तियों के लिए आज का दिन मिला जुला रहेगा। परिवार को लेकर के कुछ चिंताएं होंगी। कार्य क्षेत्र में उतार चढ़ाव जैसी स्थिति अवश्य रहेगी, लेकिन लाभप्रद ही आपको सिद्ध होगी। और विरोधियों पर आपको सावधान रखें, विरोधी आप पर हावी होने का प्रयास अवश्य करेंगे। मकर राशि, मकर राशि वाले व्यक्तियों के लिए इस समय अपने स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान रखें। स्वास्थ्य में परेशानियां का सामना करना पड़ेगा मकर राशि वाले व्यक्तियों के लिए। स्वास्थ्य के साथ साथ में व्यर्थ के कार्य से आपको दूर रहें। अपने जो कार्य कर रहे हैं उसी करें, अपने कार्य क्षेत्र में बदलाव न करें तो उत्तम रहेगा। और जो आपके नीचे कार्य कर रहे हैं उनसे सामंजस्य बना करके रखें, अच्छा रहेगा। और पीपल के यहाँ प्रातः जल दें और शनि मंत्र का जाप करें। मंग हनुमान चालीसा, मंगल स्तोत्र का ही पाठ उत्तम रहेगा। कुंभ राशि, कुंभ राशि का स्वामी भी शनि है और शनि कुंभ राशि अपने सिद्धवास में गया है। इसमें खर्चे की अधिकता होगी, आर्थिक लाभ कम होगी, परेशानियों का सामना बहुत अधिक करना होगा। इसे इसलिए आपको सुंदरकांड का पाठ और शनि मंत्र का जाप उत्तम रहेगा। मीन राशि, मीन राशि वाले व्यक्तियों के लिए दिन अच्छा होगा, स्वास्थ्य भी अच्छा होगा, कार्य क्षेत्र में विकास भी होगा, आर्थिक लाभ होगा, मन में प्रसन्नता रहेगी। ये रहा द्वादश राशियों का फल। इसी के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय गुरुदेव।